आज 28 अगस्त को करनाल में जो बस्ताडा टोल प्लाजा पे घटना हुए उसके बारे में आपको कुछ तख्य बताना चाहूँगा सुबे करीब 12 बजे वहां कुछ किसान प्रदर्शन कारी जो मौझूद थे उन्होंने जवरस्ती नैशनल हेवे को जाम किया और जवरस्ती करनाल शहर की तरफ जाने की कुशिश की जब उनको वहां पे मौझूद करमचारियों ने अधिकारियों ने समझाया कि आप वहां नहीं जा सकते हैं उसके बाद उन्होंने उग्र एक रूप ले लिया और कुछ प्रदर्शन कारीयों ने पुलिस बल पे पत्थर फेंके कुछ लोगों ने कसी वगरा सभी अटैक करने की कुशिश की उसके बाद नियमा नुसार पुलिस बल ने एक हलका बल प्रयोग किया और उनको वहां से हटाया इस विशे में अभी तक प्राप जानकरी के नुसार चार किसान भाहियों को चोटाई है और दस पुलिस करमचारियों को चोटाई है इस विशे में मैं आपको कुछ बैक्राउंड भी बताना चाहूंगा 7 जून 2021 को तोहाना में संयुक्त किसान मोर्चा के कुछ लीडर्स के साथ हमारी बाचीत हुई थी और उन्होंने हमें एक लिखित आश्वासन दिया था कि आगे से हम कभी भी उग्र रूप नहीं धारन करेंगे अपने प्रदर्शन का और शांती प्रिये धंक से हम प्रदर्शन करेंगे लेकिन उसके बाद काफी घटना ही ऐसी हुई है जिसमें उन्होंने वाइलेंट मीन्स का सारा लिया है और जब जब भी एक कोई भी प्रदर्शन वाइलेंट पर उतर आता है तो कुलिस की एक ये ड्यूटी बनती है कि वहाँ पर लॉयड ओर्डर को मेंटेन किया जाए